Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों आज अगेन आपके सामने one of the most beautiful mathematics का लेक्चर वीडियो में लेकर आ गया हूं और आज के दिन अगेन हम लोग 11th standard के लिए मैथ्स टू सब्जेक्ट का जो हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर काफी बड़ा चैप्टर है दोस्तों, काफी दिनों से चल रहा है, तो आज हम इसका लेक्चर नंबर 15 लेकर आ गए। दोस्तों 15 लेक्चर हो गए दोस्तों इस चैप्टर को और अभी भी ये चैप्टर कंप्लीट नहीं हुआ है। I guess ये एक आज का लेक्चर और इसके बाद एक या दो लेक्चर्स के अंदर ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा बिल्कुल अच्छी तरीके से। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट बातें सबसे पहले मैं आपसे करना चाहूंगा इस चैप्टर और इस वीडियो के बारे में। तो सबसे पहले आपको मुझे बताना पड़ेगा कि यार आपको एक चीज पता होगा कि हमने जस्ट इसके पहले का जो लेक्चर है उसमें जो एक्सरसाइज नंबर 1.3 था वहां तक कंप्लीट कर दिया, जिसमें कई सारे एग्जांपल्स, कई सारे कॉन्सेप्ट, कई सारे फॉर्मूलेस एंड कई सारे उस फॉर्मूले के बेस पे क्वेश्चंस हमने सॉल्व करवाए हैं। तो इसके पहले के जितने भी लेक्चर बने हैं लेक्चर नंबर 14 तक इस चैप्टर के, जरूर से जाके देख लेना, ठीक है। और एक चीज मुझे आपसे जानना है दोस्तों कि अगर आप इलेवेंथ स्टैंडर्ड में हो, साइंस स्ट्रीम में हो और मैथमेटिक्स टू सब्जेक्ट अगर है आपको, तो आपके मैथ्स टू जो आपका अपकमिंग यूनिट टेस्ट एग्जामिनेशन है उसमें कितने चैप्टर्स आने वाले हैं मुझे कमेंट करके बताना, क्योंकि जो मैंने आसपास जो रहते हैं उनसे मैंने जब पूछा और कुछ बच्चों से जो मेरी रेगुलरली बात होती रहती है Instagram पे, ठीक है, उनसे मैंने बात की तो उन्होंने बोला कि सिर्फ उनको एक ही चैप्टर आने वाला है जो कि है कॉम्प्लेक्स नंबर। तो मुझे एक बात बताओ कि आप लोग को सबको अपने अपने स्कूल्स, अपने अपने कॉलेजेस के हिसाब से आप मुझे कमेंट करना कि आप लोग को how many chapters will come in your exams of maths two subject, क्योंकि देखो अभी हमारा ये चैप्टर नंबर वन ऑलमोस्ट एक दो दिन में खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद का अगर कोई चैप्टर है तो उसको मैं फटाफट से करवा दूंगा, क्योंकि देखो जैसे कि आप जानते हो कि तबीयत काफी दिनों से खराब थी, अभी भी खराब ही है, I am not hundred percent fit, लेकिन फिर भी आप लोग के लिए रोज वीडियो इसलिए बना रहा हूं ताकि आप लोग का सिलेबस जो है टाइम पे कंप्लीट हो जाए और लैग ना हो, ठीक है ना। ये सब चीज के लिए कर रहे हैं। और अगर आप बोलोगे कि सर और एक चैप्टर आने वाला है या फिर इसके अलावा और कोई चैप्टर भी है तो उसको भी मैं फटाफट से शुरुआत कर दूंगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं हूं यहाँ पे, तबीयत खराब रहेगी फिर भी आप लोग के लिए वीडियोस आएंगे, रुकेंगे नहीं दोस्तों। जैसे कि आप जानते हो हमारे चैनल की खास बात है कि हर दिन आपके लिए वीडियोस आते ही आते हैं, ठीक है। तो आप कमेंट करके बता सकते हो, कुछ पर्सनल मैसेज करना है या फिर कुछ ऐसा है तो आप मुझे Instagram पे कर सकते हो, ये मेरा आईडी है, वैसे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है, आप वहां से भी कर सकते हो, ठीक है। समझ में आ गया, क्लियर है बात? तो आगे बढ़ जाते हैं। अब हम सीधा सीधा आप लोग को इस लेक्चर के अंदर जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे डी मूवरेज थियरम के बारे में। ये बहुत इंपॉर्टेंट थियरम है। डी मूवरेज थियरम होता क्या है, उसका कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है, किस तरीके से फॉर्मेशन हुआ, प्लस उसके बेस पे एग्जांपल्स मैं आपको कराऊंगा। और साथ ही में हम लोग पढ़ने वाले unity, that is cube root of unity क्या होता है, कैसे आता है, ओमेगा क्या होता है, ओमेगा स्क्वायर क्या होता है, ये सभी चीज उसके कुछ प्रॉपर्टीज आज हम लोग इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो आप लोग को बस ये वीडियो को एंड तक देख लेना है, आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट आज आपको इस वीडियो से सीखने मिल जाएगा। एक बार आपने कॉन्सेप्ट समझ लिया तो इसके बाद का जो लेक्चर आएगा लेक्चर नंबर 16, जो हो सकता है आखिरी लेक्चर भी हो, तो सिर्फ जो बचा हुआ एक्सरसाइज नंबर 1.4 है उसको हम लोग कंप्लीट करा देंगे और आपका पूरा ये चैप्टर एंटायर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो जैसा मैंने अभी यहाँ पे बोला, आप लोग कमेंट जरूर से करना, मुझे इन्फॉर्म जरूर से करना, ठीक है। और साथ ही मैं अपने दोस्तों के साथ ये वीडियोस को, हमारे वीडियो जितने भी वीडियोस है सिक्स स्टैंडर्ड से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक के वीडियोस हमारे चैनल पे है, जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, तो आप अपने दोस्तों तो बता सकते हैं और हमारा जो वन मिलियन का सपना है वो आप लोग पूरा कर सकते हो, ठीक है। तो चलो जल्दी जल्दी शुरुआत करते हैं वीडियो की।
तो सबसे पहले यहाँ पे हम बात करेंगे de Moivre's theorem. De Moivre's was the mathematician you can say, उन्होंने अपना एक थियरम बनाया, लेकिन वो थियरम पढ़ने के पहले आपको एक चीज समझना पड़ेगा। क्या बोल रहा था, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि z is equal to r e raise to i theta, ये हम लोग ने पढ़ा हुआ है, इसके पहले हम लोग ने वो पोलर फॉर्म में कन्वर्ट किया था, तो वो सब चीज सीखा था। तो अगर मैं मानूं कि z1 is equal to r one e raise to i theta one हो जाएगा, क्योंकि z is equal to r, r e raise to i theta था, बराबर। तो हमने अगर वन लिया है, मतलब z1 लिया है, तो r1 हो जाएगा, e raise to i theta one हो जाएगा। वैसे ही z2 क्या हो जाएगा, r2 e raise to i theta two हो जाएगा। ये आपको समझा दो वैल्यू, r2 का z, z1 is equal to this value and z, z1 is equal to this and z2 is equal to this, ये दो वैल्यू आपको समझा। अब मैं क्या करता हूं, इस z1 को z2 को क्या करता हूं, मल्टीप्लाई अगर करता हूं तो क्या हो जाएगा, z1 डॉट z2, ठीक है। अगर ये दोनों को मैंने क्या किया, सिंपली मल्टीप्लीकेशन किया, तो जब z1 मल्टीप्लाई बाय z2 होगा तो इसके जो वैल्यूज है r1 e raise to i theta one और r2 e raise to i theta two, ये दोनों भी आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो r1 e raise to i theta one multiply by r2 e raise to i theta two, तो इसमें क्या हो जाएगा, ये r1 r2 आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे और ये e raise to i theta one जो था, ठीक है, देखो यहाँ पे e रेस टू आई दोनों में कॉमन है, e रेस टू आई यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, e raise to i, e raise to i यहाँ पे भी है, तो मैंने e रेस टू आई बाहर लिखा और ब्रैकेट बना के आप देखोगे तो मैंने लिखा हुआ है थीटा वन प्लस थीटा टू। का मतलब क्या हुआ, क्योंकि हमें लॉ ऑफ इंडाइसेस पता है कि वेन एवर एनी पावर, जैसे ए रेस टू एम, ठीक है, multiply by a raise to n होता है, तो वो क्या होता है, a raise to m plus n हो जाता है, तो पावर क्या हो जाते हैं, प्लस हो जाते हैं। तो यहाँ पे अगर आपने मल्टीप्लीकेशन किया है z1 और z2 का, तो r1 r2 तो मल्टीप्लाई हो गए, लेकिन इसमें जो थीटा वन मल्टीप्लाई बाय थीटा जो होगा वो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। मतलब इन शॉर्ट अगर मैं बात करूं आप लोग को सिंपली क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे कि ये टोटल जो वैल्यू हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, that is r one multiply by r two e raise to i bracket के अंदर थीटा वन प्लस थीटा टू। तो इससे हम लोग को क्या पता चला कि अगर दो Complex नंबर मल्टीप्लाई अगर होते हैं, समझो ध्यान से, अगर दो Complex नंबर है, अगर वो मल्टीप्लाई होते हैं तो उनका जो मॉड्यूलाई होता है ना, उनका जो मॉड्यूलाई होता है वो मल्टीप्लाई होता है। मॉड्यूलाई मतलब जो बाहर है that is R, R one और आर टू क्या हो गए आपस में मल्टीप्लाई हो गए, तो उनका जो मॉड्यूलाई है, मॉडुलस जिसको हम लोग बोलते हैं, तो वो क्या हो जाता है, मल्टीप्लाइड हो जाता है। एंड साथ ही में जो उसका आर्ग्यूमेंट है दैट इज थीटा वाला पार्ट, ठीक है ना, जो उसका थीटा वाला पार्ट है वो क्या हो जाता है, ऐड हो जाता है। तो यहाँ पे आपने देखा कि जो मॉडुलस वाला पार्ट है आर वन और are to ये मल्टीप्लाई हो गए, और जो थीटा वाला पार्ट है theta one plus theta two हो गया, यानी ऐड हो गया। तो आपको याद रखना है कि whenever we multiply two complex number the modulus will be multiplied and the argument will be added, यानी प्लस हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा पहला कंडीशन, समझ में आ गया। ये भी डी मोइवरेस थ्योरम का ही पार्ट है, लेकिन डी मोइवरेस थ्योरम क्या बोलता है ये मैं आपको बताने वाला हूं, आपको ध्यान से समझना पड़ेगा पहले उसके लिए। ये समझ में आ गया। अब दूसरा कंडीशन क्या होता है, वही सेम Z1 ले रहा हूं, वही सेम Z2 ले रहा हूं, इस बार मैं मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूं, इस बार मैं डिवाइड कर रहा हूं, Z1 को Z2 से डिवाइड कर रहा हूं, समझो इसको।
क्या कर रहा हूं, Z1 को Z2 से डिवाइड कर रहा हूं। जब मैंने Z1 को Z2 से डिवाइड किया तो Z1 का वैल्यू था R e raise to I one, R one e raise to I theta one और ये R two e raise to I theta two था, तो ये दोनों भी आपस में डिवाइड हो जाएंगे। मतलब इन शॉर्ट ये आर वन और ये आर टू डिवाइड हो गए, R one divide by R two हो गया, और ये e raise to I theta one divide by e raise to I theta two. तो आपको पता है ना a raise to m upon a raise to n क्या होता है दोस्तों, a raise to m minus one होता है, इंडाइसेस का फॉर्मूला। मतलब अगर कोई डिवाइड हो रहा है तो उसके जो पावर होते हैं वो माइनस कर जाते हैं, तो इसका पावर क्या है, थीटा वन और थीटा टू। तो देखो e raise to I theta one minus theta two हो गया। तो इससे क्या पता चला कि अगर हम लोग दो Complex नंबर को डिवाइड करते हैं, अगर हम लोग डिवाइड करते हैं एक एक दूसरे से डिवाइड करते हैं तो उसका जो मॉडुलस होता है वो डिवाइड तो होता है, सिंपल सी बात है, modulus R one upon R two हो रहा है, मतलब डिवाइड हो रहा है मॉडुलस, लेकिन उसका जो आर्ग्यूमेंट होता है यानी थीटा वाला जो पार्ट होता है वो क्या हो जाता है, सब्ट्रैक्ट हो जाता है। ये आपको ध्यान में रखना है। क्लियर है, समझ में आ गया? तो दोनों कंडीशन ध्यान में रखना, if Z one multiply by Z two रहेगा मतलब मल्टीप्लीकेशन रहेगा, तो उसका जो मॉडुलस वाला पार्ट है तो आर वन और are to क्या हो जाएंगे, मल्टीप्लाई हो जाएंगे, मतलब R one multiply by R two और उसका जो आर्ग्यूमेंट वाला पार्ट है that is theta और थीटा टू क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, मतलब R one multiply by R two e raise to I theta one plus theta two हो गया। ये पहला कंडीशन याद रखने में आसान। और जब डिवाइड हो रहा रहेगा तो R one divide by R two हो जाएगा, मॉडुलस डिवाइड हो जाएंगे, लेकिन जो थीटा वाला पार्ट है यानी आर्ग्यूमेंट वाला पार्ट है वो माइनस हो जाएंगे, यानी R one divide by R two multiply by e raise to I theta minus theta one minus theta two, and this is your proper condition. तो ये दो कंडीशंस आपको याद रखना है, सेकंड वाला और ये फर्स्ट वाला, दोनों अगर आपको याद रहेगा तो कोई भी एग्जांपल अगर पूछे एग्जाम में कोई तकलीफ नहीं होगी। अब एक और मुद्दे की बात बताता हूं यहाँ पे, देखो ध्यान से, ये हमारा एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। क्या बोल रहा है कि इन 1730 जो डी मूवरे था ना, डी मूवरे था ना, उसने प्रपोज किया था क्या, एक थ्योरम को, और वो ये बताया था कि जब भी हम लोग power of a complex number निकालते हैं तो उसका होता है r cos theta plus i sin theta, और इसको हम लोग कैसे लिखेंगे, that is r cos theta plus i sin theta n, बाहर क्या लिख रहा हूं n, तो इसके वजह से होगा क्या, that is r multiply by n हो जाएगा। यानी इन शॉर्ट, इन शॉर्ट अगर ये रेस टू एन कोई भी चीज रहे, ये रेस टू एन रहेगा, मतलब समझ लो कैसा रहेगा वो, कैसा रहेगा ये, that is r cos theta plus i sin theta, अगर ये ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है, और ये पूरे का क्या है, रेस टू एन है, मतलब कुछ पावर है, पावर टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। अगर ये ऐसा रहेगा तो इसको मैं सिंपली क्या लिख सकता हूं, that is r multiply by n कर सकता हूं, मतलब ये जो आर है वो एन के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आर एन हो जाएगा, और ब्रैकेट में ये जो एन था ना, यानी जो भी डिग्री रहेगा ऊपर, जो भी रेस टू रहेगा पावर में, वो सीधा थीटा के साथ भी मल्टीप्लाई हो जाएगा। देखो यहाँ पे that is cos n theta, मतलब r n multiply by cos n theta. तो पहले सिर्फ कॉस थीटा था, अभी क्या हो गया कॉस एन थीटा, क्योंकि जो ऊपर पावर रहेगा वो थीटा के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो cos n theta plus i sine n theta, ये ऐसा रहेगा, ठीक है, समझ में आ गया। अब चलो एक एग्जांपल के थ्रू बताता हूं आप लोगों को और अच्छे से समझ में आएगा। समझ लो मेरे पास एक एग्जांपल है, एग्जांपल क्या है समझ लो कि क्या बोल रहा है कि cos theta plus i sine theta है मेरे पास।
ठीक है, और इसके ऊपर जो है वो क्या है, थ्री है, ठीक है, cos theta plus i sin theta raise to three है। इसको मुझे डी मूवरेज थ्योरम का यूज करके लिखना है, सिंप्लीफाई करना है। ऐसा बोला है कि use De Moivre's theorem and simplify, ऐसा एक क्वेश्चन भी आएगा हम लोग को। तो चलो इसको लिखना है सबसे पहले। जैसे मेरे को पता है कि हम लोग कैसे लिखेंगे इस चीज को, यहाँ पे अकॉर्डिंग टू our formula ये क्या हो जाएगा, that is यहाँ पे कॉस ये three multiply by theta that is cos three theta plus three multiply by theta this i sine three theta बन गया। तो क्या हो जाएगा, एन बस थीटा के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो cos three theta plus i sine three theta हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। क्लियर है, समझ में आ गया। अब आते हैं एक रियल एग्जांपल में कि क्वेश्चन कैसे एग्जाम में पूछता है। ये तो आपको बस एक रिप्रेजेंटेशन करने के लिए मैंने बताया, लेकिन आपको ये चीज समझना पड़ेगा। अब देखो ये हम लोग लेकर आए हैं जिसमें आपको पूरा पूरा मैं क्या करूंगा, सॉल्व करके आपको मैं बताऊंगा। सबसे पहले क्या बोल रहा है, use De Moivre's theorem and simplify. ऐसा कुछ क्वेश्चन आता है एग्जाम में भी, अब जब प्रैक्टिस सेट भी कराऊंगा तभी इसमें भी ऐसे ही एग्जाम्पल्स रहेंगे, एग्जाम में भी ऐसे ही आते हैं। तो क्वेश्चन क्या पता है, cos pi by three plus i sine pi by three raise to eight, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे जो हमारा डी मोइवरेज थ्योरम है वो लगाएंगे। दिख रहा है ना, ये डी मोइवरेज थ्योरम यूज करना है। तो क्या हो जाएगा, ये एट जो है ना वो इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा cos eight multiply by pi by three क्या हो जाएगा, eight pi by three plus i sine eight pi by three. ये इतना समझा आप लोग को, बहुत सिंपल था, कुछ नहीं किया, डी मोइवरेज थ्योरम लगाया जिसमें जो भी पावर होता है वो थीटा के साथ मल्टीप्लाई हो जाता है। तो cos eight pi by three plus i sine eight pi by three हो गया, ठीक है। अब मैं इसको कैसे लिख सकता हूं, अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान लगाओगे तो मैं इसको लिख सकता हूं two pi by three cos two pi by three plus i sine two pi by three. इसको ये एट पाई बाई थ्री को मैं टू पाई बाई थ्री लिख सकता हूं क्या? आप बोलोगे सर आपकी मर्जी है क्या, कुछ भी लिख दोगे क्या? यस, मेरी मर्जी है, कुछ भी लिख सकता हूं, लेकिन उसके पीछे भी एक लॉजिक है। क्या लॉजिक है कि जो एट पाई बाई थ्री जो मैंने लिखा इसको टू पाई बाई थ्री क्यों लिखा? क्योंकि अगर मैं एट पाई बाई थ्री को, ठीक है, अगर मैं एट पाई बाई थ्री को टू पाई से माइनस करूं तो कितना आएगा दोस्तों? एट पाई बाई थ्री को मैं टू पाई बाई टू पाई से माइनस करूंगा तो एट पाई, ये थ्री मल्टीप्लाई बाई टू सिक्स, तो eight pi minus six pi is nothing but what, eight pi minus six pi is two pi और नीचे थ्री, तो eight pi by three minus two pi करूंगा तो टू पाई बाई थ्री होता है। तो यहां पे हम लोग ये जो cos eight pi by three है ना, इसके जगह पे हम लोग सीधा क्या लिख सकते हैं, टू पाई लिख सकते हैं। तो ये उसका रीजन है, ये आप लिख सकते हो ऐसा, ठीक है, ये हमारा रीजन है। ये क्या है, रीजन कि कहां से आया, ये इतना समझा। अब ये cos two pi by three हो गया है plus i sin two pi by three हो गया। अब ये टू पाई बाई थ्री को भी मैं कैसे लिख सकता हूं, थोड़ा सोचो, दिमाग लगाओ। टू पाई बाई थ्री को मैं कैसे लिख सकता हूं, अगर मैं पाई से, देखो पाई से पाई बाई थ्री को माइनस कर दूं, ये सब हम लोग क्यों कर रहे हैं, पहली बात तो एक वैल्यू निकालने के लिए, थीटा प्रॉपर निकालने के लिए जिसका डिग्री हमें पता है। तो अगर मैं pi minus pi by three करूंगा तो three multiply by pi three pi, तो three pi minus pi, three pi में से पाई गया टू पाई और नीचे थ्री, तो टू पाई बाई थ्री आ रहा है। मतलब ये टू पाई बाई थ्री की जगह पे मैं pi minus pi by three लिख सकता हूं प्लस आई साइन, यहां पे भी क्या हो जाएगा टू पाई, सॉरी क्या लिखेंगे, पाई माइनस आ गया, हाँ, pi minus pi by three लिख सकते हैं। अब आपको एक चीज पता है, cos pi minus theta is nothing but minus cos theta, ये हमने पढ़ा हुआ है। तो ये क्या हो जाएगा, that is minus cos pi by three हो जाएगा, plus i sine, sine pi minus pi by three कितना होता है, मतलब पाई माइनस थीटा कितना होता है, साइन थीटा होता है, sine 180 minus theta is sine theta, ठीक है ना। तो साइन, साइन क्या हो जाएगा, साइन पाई बाय थ्री। अब इसमें बस वैल्यू डालना है, कुछ नहीं, हमारा आंसर आ गया। माइनस है कॉस पाई बाय थ्री मतलब कितना होता है 60, कॉस 60 का वैल्यू हमें पता है, cos 60 is nothing but one by two, तो ये माइनस पहले से ही है, ये वन बाय टू आ गया, प्लस आई पहले से ही था यहाँ पे, और साइन पाई बाय थ्री मतलब साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी का वैल्यू कितना है रूट थ्री बाय टू, तो आ गया हमारा answer root three by two. This is your proper answer, this is your proper answer. ये आपका क्या आ गया दोस्तों, आंसर आ गया। समझ में आ गया कितना सिंपल था। तो ऐसे क्वेश्चंस आएँगे आपको दिए रहेंगे, आपको बस क्या करना है, डी मोइवर्स थ्योरम लगाना है और उसके बाद उसको थोड़ा सिंप्लीफाई करना है, आपका आंसर आ जाएगा। That is minus one by two plus i root three by two. समझ में आ गया, सिंपल था, क्लियर है। आगे बढ़े तो ऐसे क्वेश्चंस आएँगे जब हम लोग प्रैक्टिस सेट कराएँगे अगले लेक्चर में, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, हर चीज आपको पता चल जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया। अब आगे बढ़ जाते हैं, देखते हैं अगले क्वेश्चन, मतलब अगला क्या है। अगला है हमारा that is cube root of infinity, नहीं क्या unity, cube root of unity. अब जैसे कि मैंने आपको बताया था यूनिटी मतलब वन होता है, ठीक है। इसका क्यूब रूट कैसे निकाला जाता है, तो बेसिक तौर पे देखो, इसको मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, यहाँ पे ऑलरेडी मैंने सॉल्व किया हुआ है। यहाँ पे आप देखो तो number one is often called as unity, we know that unity is nothing but one, ठीक है। और हमने माना कि let x be the cube root of unity, मतलब x जो है मेरा वो क्यूब रूट ऑफ यूनिटी है, तो x cube is equal to one हो जाएगा। समझा ये चीज कैसे आया कि हमने माना है कि x is nothing but what, x is nothing but cube root of, cube root of unity. तो इसको अगर मैं क्यूब बोथ साइड करूँगा तो ये x cube हो जाएगा और ये हो जाएगा वन, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये x, ये जो आया है वैल्यू ये यहाँ से आया, समझा। अब x cube is equal to one है तो x cube minus one, one को इधर ले लिया तो x cube minus one is equal to zero हो गया। समझ में आया। ये वन को मैंने, ये वन को मैंने इधर ले लिया, x के साथ ले लिया, तो x cube minus one is equal to zero हो गया। अब x cube minus वन में मैं x cube, a cube minus b cube का फॉर्मूला लगा सकता हूं। A cube minus b cube का फॉर्मूला क्या है, a minus b, a cube, a square plus two a b plus b square, ठीक है ना, यही फॉर्मूला है ना, a square plus a b plus b square. तो x माइनस वन हो जाएगा, मतलब a minus one x minus one, फिर ए स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर, ठीक है, x square plus x plus one, तो ये आपको समझा that will be equal to zero, यानी कि यहाँ पे x minus one is equal to zero हो जाएगा और एक बार x square plus x plus one is equal to zero हो जाएगा। अब हमारा एक वैल्यू मिल गया, यहाँ से x वन इधर भेज दूँगा तो x is equal to one यहाँ से मिल गया मुझे, मतलब x is equal to one आ गया मेरे पास, x is equal to one आ गया। लेकिन ये जो वैल्यू है इसको मैं कैसे सॉल्व करूँगा, इसको सॉल्व करने के लिए मुझे कुछ तो लगाना पड़ेगा, या तो फैक्टराइजेशन मेथड या तो फॉर्मूला मेथड। तो मैं फॉर्मूला मेथड लगा रहा हूं। क्या करूँगा formula, x is equal to minus one plus minus b square minus four a c upon two, ये फॉर्मूला है ना, आपको याद होगा। क्या फॉर्मूला है हमारा फॉर्मूला मेथड का, x is equal to minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a, this is the formula ना, इसमें मेरे पास अगर आप देखोगे यहाँ पे जो वैल्यू है ये वाला x square plus x plus one, जिसमें ए का वैल्यू कितना है वन है, बी का वैल्यू भी वन है और सी का वैल्यू भी वन है, ठीक है। तो ये माइनस बी मतलब माइनस वन, देखो बी का वैल्यू वन है तो minus one plus minus under root of b square मतलब वन का square minus four multiply by a कितना है वन मल्टीप्लाई बाय सी। तो ये यहाँ से आया, समझा कहाँ से आया, ये थोड़ा ये लोग ने शॉर्टकट यूज किया है, लेकिन हम आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं कि कहाँ से आ रहा है वो चीज। तो यहाँ पे आ गया और नीचे अपॉन टू ए, फॉर्मूला क्या है, नीचे अपॉन टू ए, तो टू मल्टीप्लाई बाय वन, ये समझा। इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करोगे तो माइनस वन प्लस, इसको पूरा सॉल्व करोगे तो माइनस रूट थ्री आएगा अपॉन टू। अब माइनस रूट थ्री है तो three multiply by minus one लिख सकता हूँ और ये माइनस वन की जगह पे मैं आई लिख सकता हूँ। ये सब हम ऑलरेडी हमने इस चैप्टर में सीखा हुआ है ना स्टार्टिंग में कैसे निकालते हैं। बहुत ज्यादा आप लोग आगे बढ़ गए हो तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बहुत हम लोग ने सीखा इस चैप्टर में, इतना सीखा है कि चैप्टर ही आपस में एक, आप, एक बहुत बड़ा किताब है। कॉम्प्लेक्स नंबर इतना ह्यूज टॉपिक है कि अगर कोई भी बच्चा कॉम्प्लेक्स नंबर अच्छी तरीके से चैप्टर कर लेता है ना तो उसको बहुत नॉलेज आ जाएगा कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में, ठीक है। तो x is equal to one और इसको सॉल्व करने के बाद ये आया that is minus one plus minus i under root of three by two. अब ये माइनस वन प्लस माइनस है तो एक बार प्लस हो जाएगा एक बार माइनस हो जाएगा। तो वन तो पहले से हमारे पास था, एक यू, एक यूनिट हमारे पास क्या है, एक वैल्यू क्या है हमारे पास वन है। दूसरा ये प्लस माइनस है तो एक बार प्लस और एक बार माइनस, मतलब हमारे पास तीन वैल्यू आ गया। तो ये क्या है, क्यूब रूट ऑफ यूनिटी है। ये क्या है हमारे पास, क्यूब रूट ऑफ यूनिटी। तो मतलब इन शॉर्ट हमें जो पूछा था what is the cube root of unity, तो क्यूब रूट ऑफ यूनिटी का मतलब क्या होता है, जैसे कि हम लोग बोलते हैं ना क्यूब रूट ऑफ एट निकालो, क्यूब रूट ऑफ एट निकालो, तो हमको पता है क्यूब रूट ऑफ एट कितना होता है, टू होता है, मतलब two multiply by two multiply by two, cube root of eight होता है, करेक्ट है। जैसे स्क्वायर रूट ऑफ फोर टू होता है, वैसे क्यूब रूट ऑफ एट टू होता है, ठीक है। तो वैसे क्यूब रूट ऑफ वन क्या होता है, one minus one plus i root three upon two minus one minus i root three upon two, मतलब ये टोटल तीन वैल्यू जो होते हैं वो क्यूब रूट ऑफ यूनिटी होते हैं। लेकिन हमें कॉम्प्लेक्स में नहीं चाहिए, हम लोग को अच्छा नहीं लग रहा है देखने में, इसको मैं और सॉल्व करूँगा कैसे, देखो यहाँ पे। अब ये जो तीन क्यूब रूट आया यूनिटी का, इसमें से एक तो रियल है, ये जो नंबर वन है ये रियल पार्ट है, और बाकी जो दो रूट्स आ रहे हैं ना वो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट है एक दूसरे के, क्योंकि देखो कॉम्प्लेक्स नंबर इसमें आई लिखा हुआ है और वो एक प्लस है एक माइनस है, मतलब कॉन्जुगेट भी है। और कॉन्जुगेट मतलब क्या होता है, अपोजिट होना, दैट इज एक बार प्लस एक बार माइनस। तो यहाँ पे दो कॉम्प्लेक्स नंबर एक दूसरे को कॉन्जुगेट है, तो मैंने क्या लिया, एक वैल्यू लिया पॉजिटिव वाला, क्या लिया है minus one plus i root three by two, इस, इसको लिया है और इसका स्क्वायर किया है। तो स्क्वायर करने के बाद ये हमारे को वैल्यू मिलेगा that is one by four, ये देखो वन बाई टू है ना, तो वन बाई टू का स्क्वायर वन बाई फोर हो गया। फिर यहाँ पे a square a plus b the whole square का फॉर्मूला लगाऊँगा, that is a square plus two a b plus b square, formula लगा दिया। इसको सॉल्व करो, कुछ नहीं करना है, बस माइनस वन का square one, two multiply by minus one multiply by i root three, मतलब क्या हो जाएगा two root two i root three हो जाएगा, और ये i square is equal to minus one, root three का स्क्वायर थ्री, ठीक है, तो ये हो जाएगा minus one multiply by three minus three. आ गया समझ में आया कैसे आया, सो कैसे समझ में आया। नेक्स्ट स्टेप, ये वन बाई फोर, अब देखो यहाँ पे one minus three, one minus three कितना होता है माइनस टू, और ये minus two root i, two i root three. अब इसको सॉल्व कर लो, माइनस टू और minus two i root three, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा टू, और ये टू कॉमन निकल जाएगा इसमें, दैट इज इसमें से टू कॉमन था तो ये टू इससे काट देगा, तो नीचे क्या बचेगा टू, और यहाँ पे बच रहा है minus one minus i root three by two. यहां तक समझा, ये वैल्यू यहां तक समझा। अगर आपको यहां तक समझ में आए तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी आप लोग को।
यहां तक। अब मैं क्या करूंगा, सिमिलरली जो हमने पॉजिटिव वाला लिया था वो हमारा नेगेटिव वाले के लिए भी इक्वली सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। तो यानी कि ये जो minus one plus i root three by two है ना, ये हम लोग को क्या बताता है, ये क्यूब रूट ऑफ यूनिटी जो है वो हमें बताता है कि cube root of unity one होता है, ठीक है ना। Cube root of unity are one, ये और ये, ठीक है ना। इसका मतलब क्या है, हम लोग क्या बोल सकते हैं, हम लोग ने मान लिया कि ये जो पूरा का पूरा जो वैल्यू हमने जो निकाला था ना minus one plus i root three by two, ये पूरा का वैल्यू को हमने क्या मान लिया, ओमेगा मान लिया, दैट इज डब्ल्यू। लिखना कैसे है, ओमेगा ऐसा लिखना है, डब्ल्यू बनाना है और लास्ट में थोड़ा सा टर्न कर लेना है, डब्ल्यू बनाया थोड़ा सा टर्न कर लिया, ओमेगा हो गया। और इसका स्क्वायर, इसको क्या मानूंगा, ओमेगा स्क्वायर। तो एक्चुअल में फिर हमारा यूनिट क्या हो गया, मतलब जो क्यूब रूट ऑफ यूनिटी जो तीन वैल्यू थे वो क्या हो गया, एक तो वन पहले से ही था, ठीक है, दैट इज वन। दूसरा क्या आया, ये बड़ा वाला वैल्यू, उसको हमने क्या माना, ओमेगा, दैट इज ओमेगा। और दूसरा आया उसका स्क्वायर, यानी ओमेगा का स्क्वायर। तो दैट इज नथिंग बट हमारा जो क्यूब रूट ऑफ यूनिटी है, हमारा जो क्यूब रूट ऑफ यूनिटी है वो एक्चुअल में तीन वैल्यू कौन से है, माइनस वन है, ओमेगा है, ओमेगा स्क्वायर है, आपको याद रखना है। तो कोई भी आपको क्वेश्चन कोई पूछता है what are the cube roots of unity, तो क्यूब रूट्स ऑफ यूनिटी क्या होते हैं, क्या होता है, वन होता है, सॉरी माइनस वन मैंने गलती से लिख दिया, ठीक है, देखो यहां पे ध्यान से, इसको मिटा देता हूं मैं। तो one omega and omega square, these are the cube root of unity, ये आपको याद रखना है। अब इसके बेस पे बहुत सारे एग्जांपल्स है, लेकिन इसको हम लोग बाद में पढ़ेंगे अगले लेक्चर में। जैसे मैंने बोला एग्जांपल्स प्रैक्टिस सेट पे जाएंगे सीधा, वो अगले लेक्चर में कराएंगे। लेकिन ये जो वन है, ओमेगा है, ओमेगा स्क्वायर, उसकी कुछ प्रॉपर्टीज है और फॉर्मूले से उसको डिस्कस कर लेते हैं। हमारा आखिरी topic that is the properties, क्या है, that is the properties of what, कहां गया, दैट इज प्रॉपर्टीज ना, ये आ गया हम लोग का क्यूब रूट ऑफ यूनिटी, ठीक है ना। नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड इरेज हो गया, कोई बात नहीं, चलो हम लोग इसको इंपोर्ट करते हैं, देखते हैं हमारे पास है क्या। नेक्स्ट स्लाइड, नहीं ये नहीं है, चलो कोई बात नहीं, हम लोग देखेंगे, आप लोग कंटिन्यू करो इसको। हाँ यही है ना, अब इसको हम लोग थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। दिख रहा है सबको? चलो अब इसको हम लोग लेंगे। हाँ क्या है हमारे पास, that is properties of one omega and omega square. तो सबसे पहले प्रॉपर्टी क्या है, omega is a complex cube of cube root of one. पता है हम लोग को, अभी अभी हमने देखा कि omega is nothing but the cube root of one ना, क्यूब रूट ऑफ वन है, तो इसका मतलब डब्ल्यू क्यूब यानी ओमेगा क्यूब क्या होगा, वन होगा, सीधी सी बात है। दूसरा प्रॉपर्टी क्या बोलता है, omega cube minus one is equal to zero हो जाएगा, इसको ही ले लो। अब ये omega cube is equal to one है, तो मैं वन को इस तरफ ले लूंगा तो ये क्या हो जाएगा, omega cube minus one is equal to zero हो जाएगा ना, तो आ गया ये वैल्यू। और इसको मैं कैसे लिख सकता हूं, आपका फॉर्मूला क्या है, a cube minus b cube का, that is a minus b A square plus two A B plus B square, डाल दो फॉर्मूला, देखो आ गया ओमेगा माइनस वन मतलब A minus B omega minus one, A square plus two A B plus B square मतलब omega square plus W plus one is equal to zero हो जाएगा। इसका मतलब W is equal to one एक वैल्यू आ गया और omega square plus omega plus one is equal to zero ये एक वैल्यू आ गया। अब सेम उसी प्रकार हमको एक चीज पता है क्या, कि omega not equal to one मतलब ये हो नहीं सकता, ओमेगा इक्वल टू वन नहीं हो सकता क्योंकि ऑलरेडी वो क्यूब रूट ऑफ यूनिटी है ना, तो वन कैसे हो सकता है उसका वैल्यू, पॉसिबल नहीं है। तो इसका मतलब omega square plus omega is equal to zero होना चाहिए, ठीक है, ये वैल्यू ले लेंगे। और सेम उसी प्रकार omega square is equal to one upon omega और one upon omega square is equal to omega. ये सब फॉर्मूले आपको याद रखना है। साथ ही में ओमेगा क्यूब का वैल्यू कितना होता है, वन होता है, तो omega cube n is equal to one. फिर ये देखो सेम उसी प्रकार ये जितने भी फॉर्मूले आपको दिख रहे हैं ना, ये जो भी फॉर्मूले है इसको बस आपको याद कर लेना है। प्रॉपर्टीज जो भी आपके बुक में है, कहीं पे भी आपको दिख रहा है ओमेगा का रिलेटेड जितने भी फॉर्मूलेज है ना यहाँ पे, ये सब आपको याद रखना है, ठीक है। ये क्लियर है एकदम अच्छे तरीके से, इसको याद रख लो ये फॉर्मूले को, बाकी कुछ नहीं। Omega square is equal to omega होता है, omega bar is equal to omega square होता है, ये लर्न कर लो। इसके बेस पे जितने भी एग्जांपल्स है मैं आपको कराऊंगा हमारे अगले लेक्चर में, तो आप लोग बस बने रहना हमारे साथ। जितने भी एग्जांपल्स है सबके सब हम लोग कराएंगे, थोड़ा सा पेशेंस, थोड़ा सा इंतजार, अगला लेक्चर आ जाएगा फटाफट, तो टेंशन बिल्कुल मत लेना। आज का वीडियो फिर इसी के साथ समाप्त करता हूँ और इसी के साथ बोलना चाहूंगा कि ये जो वीडियो है प्रॉपर्टीज का, जो कॉन्सेप्ट का, वो हमने कर लिया है। अब सीधा एक्सरसाइज पे जाएंगे 1.4 जो कि अगले लेक्चर में आपको देखने मिल जाएगा, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, बाजू में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि यार नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी जल्दी क्या करो, हमारे चैनल को वन मिलियन पे पहुंचाना है यार, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करो और शेयर करो, ठीक है। तो गाइस जल्दी मिलेंगे फिर हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.